नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं बहुत दिनों से देख रहा हूं कि वीडियो के जो कमेंट बॉक्स होते हैं उसमें से बहुत सारे लोग मुझसे paralysis की मेडिसिन के बारे में पूछते हैं, पक्षाघात की मेडिसिन के बारे में पूछते हैं। अब होम्योपैथिक मेडिसिनल सिस्टम चूंकि पेशेंट के symptoms पे काम करता है, इसलिए paralysis के लिए homeopathy में बहुत सारी दवाएं हैं जिनका कि उपयोग व्यक्ति के लक्षणों के आधार पर किया जाता है। आज उन्हीं में से मैं एक दवा के बारे में आपसे बात करने वाला हूं और ये दवा paralysis के केसेस को सिंगल मेडिसिन के रूप में ठीक करने की क्षमता रखती है। और homeopathy में ये दवा ना केवल paralysis के लिए उपयोगी है बल्कि और भी बहुत सारे शारीरिक और मानसिक लक्षणों में भी व्यक्ति की बहुत सहायता करती है। एक सिंपल पॉलीक्रेस्ट मेडिसिन के रूप में ये काम करती है और बहुत ही अच्छी दवा ये होम्योपैथिक मेडिसिनल सिस्टम में मानी जाती है। इसे दोस्तों होम्योपैथिक मेडिसिनल सिस्टम में जेल्सीमियम के नाम से जाना जाता है। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने जेल्सीमियम का उपयोग अपने जीवन में कई बार किया होगा सामान्य सर्दी जुकाम के केसेस में, लेकिन इसके अलावा भी ये जेल्सीमियम नामक जो दवा होती है ये homeopathy की बहुत ही एक शक्तिशाली मेडिसिन होती है जो हमारे शरीर के विभिन्न हिस्सों पर काम करती है। अब जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि सबसे पहले तो ये paralysis के केसेस में उपयोगी है, तो जेल्सीमियम का उपयोग paralysis के उन केसेस में करना चाहिए जहां पर कि पक्षाघात होने के बाद, paralysis होने के बाद व्यक्ति का जो शरीर है वो बहुत बुरी तरह से दुर्बल हो गया है, यानी कि उसके शरीर में बहुत ज्यादा वीकनेस है और ये वीकनेस उसके पूरे शरीर में इतनी ज्यादा है कि वो अपनी इच्छा से अपनी पलकें भी नहीं उठा सकता है, यानी कि उसकी जो आईलिड है उसे भी खोलने में उसे बड़ी परेशानी होती है, बंद करने में उसे बड़ी परेशानी होती है। इतनी ज्यादा वीकनेस उस व्यक्ति के शरीर में आ गई होती है। इसके साथ में वो व्यक्ति चूंकि उसे paralysis है तो उसके शरीर में जितनी भी मांसपेशियां हैं, जितने भी मसल्स हैं, उन सब में उसे सुन्नपन की शिकायत होती है, एक नंबनेस उसे फील होती है। जिस हिस्से में उसे paralysis हुआ होता है उस हिस्से के अलावा दूसरे हिस्से में भी उसे इस तरह की शिकायत होती है कि उसकी मांसपेशियां सही से काम नहीं करती हैं और उनमें एक सुन्नपन उसे महसूस होता है। तो ये जेल्सीमियम का कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम होता है। इसके अलावा ये हमारे शरीर में होने वाले कंपन यानी कि ट्रेमर की भी बहुत अच्छी एक मेडिसिन है। आपने अपने जीवन में ऐसे बहुत सारे लोग देखे होंगे जिनका कि शरीर कांपता रहता है, उनके हाथ इस तरह से हिलते रहते हैं, ये देखिए इस तरह से उनका हाथ हिलता रहता है या उनकी गर्दन ऐसे ऐसे हिलती रहती है, ये ट्रेमर होते हैं, या एकदम से उनका उनका पूरा शरीर इस तरह से कांपने लगता है। तो ये जो शरीर में होने वाले ट्रेमर्स हैं, ये कंपन हैं, ये उन्हें ठंड लगने की वजह से नहीं हो रहे हैं, बल्कि उनके शरीर में मांसपेशियों में कमजोरी है, मसल्स में कमजोरी है। उनके अंदर, उनके शरीर में जो मसल्स हैं उन पर उनके ब्रेन का पूरा कंट्रोल नहीं है। इसके कारण ही उनका जो शरीर है वो ट्रेमर करने लगा है, कंपन करने लगा है। इस कंडीशन को स्नायविक कंपन कहते हैं। और ये हमारे शरीर में होने वाली ब्रेन की दुर्बलता और ब्रेन के और मसल्स के बीच में होने वाले कोऑर्डिनेशन की कमी के कारण डेवलप होती है। इसके अलावा बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें एकदम से बहुत तेज गुस्सा आता है और गुस्से की अवस्था में उनका शरीर एकदम से कांपने लगता है, ऐसा लगता है कि अचानक उस व्यक्ति को ठंड लगने लगी है। तब उस स्थिति में भी मांसपेशियां कमजोर हैं, एकदम से ब्रेन और मांसपेशियों के यानी कि मसल्स के बीच का जो कोऑर्डिनेशन है वो गड़बड़ हो गया है, इसके कारण उनके शरीर में ट्रेमर आने लगते हैं। तो यदि किसी व्यक्ति में ऐसा हो कि वो कोई सामान उठा रहा है और उसका हाथ इस तरह से हिल रहा है, यदि वो पेन पकड़ा है और उस तरह से इस तरह से उसका जो हाथ है वो हिल रहा है, तो समझ जाइए कि इस व्यक्ति को जेलसीमियम के कुछ डोज देने की जरूरत है और उसके जो ट्रेमर्स हैं वो पूरी तरह से खत्म किए जा सकते हैं जेलसीमियम से। इसके अलावा वे व्यक्ति जिनमें की दुर्बलता के कारण दिन भर ड्राउजीनेस रहती है, ड्राउजीनेस यानी निद्रालु अवस्था, उस व्यक्ति को पूरे समय ऐसा लगता है कि वो सोता रहे, बस उसमें ही उसे सुकून महसूस होता है, उसे अच्छा लगता है, तो ड्राउजीनेस की भी ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। इस ड्राउजीनेस के सिम्टम का उपयोग हम क्लिनिकल प्रैक्टिस में बुखार के केसेस में बहुत अच्छे से करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जेलसीमियम जो है वो बुखार की भी बहुत अच्छी मेडिसिन है और बुखार की वह अवस्था जिसमें कि पेशेंट बिस्तर पर निढाल पड़ा हुआ है, उसे बहुत तेज बुखार है, उससे आंख भी खोलते नहीं बन रहा है, बड़बड़ा रहा है और उसे बिल्कुल कुछ भी नहीं पता है कि वो किस अवस्था में, किस स्थिति में, किस तरह से लेटा हुआ है। इस कंडीशन में यदि उसे हाई ग्रेड फीवर है तो उसे जेलसीमियम देने की जरूरत है और जेलसीमियम के कुछ डोज देने के बाद ही ना केवल उसका बुखार पूरी तरह से उतर जाता है बल्कि उसके शरीर की जो कमजोरी है वो भी पूरी तरह से खत्म हो जाती है। इसके अलावा वे व्यक्ति जिन्हें की सिर के पिछले हिस्से में यानी कि ऑक्सीपुट में सिरदर्द होने की शिकायत होती है, बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जिन्हें सिर के अलग-अलग हिस्सों में सिरदर्द होता है, किसी को फ्रंटल होता है, किसी को वर्टेक्स पे होता है, किसी को टेम्पोरल पे होता है और कुछ को ऑक्सीपिटल पे होता है। तो जिन लोगों को ऑक्सीपिटल हेडेक है यानी कि सिर के पिछले हिस्से में सिरदर्द होता है और ये सिरदर्द इतना तेज होता है कि उस व्यक्ति से अपनी आंखें खोलते नहीं बनता, ये जो आंख खोलने वाला जो सिम्टम है ये आपको हर जगह देखने में मिलेगा। paralysis का केस हो, फीवर का केस हो, सिरदर्द का केस हो, कहीं भी हो, व्यक्ति के अंदर दुर्बलता इतनी है कि वो एकदम से अपनी आंखें खोल के किसी से बात भी नहीं कर पा रहा है, तब इस कंडीशन में जेलसीमियम उसे देना चाहिए। इसके सिरदर्द के पीछे के यदि हम कारण देखने की बात करते हैं तो कारण में यह पता चलता है कि उस व्यक्ति को अंदर से ऐसा महसूस होता है कि उसका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो हृदय से मस्तिष्क में बहुत तेजी से होता है और उसके मस्तिष्क में जो ब्लड है वो भर गया है, जिसके कारण उसे हैवीनेस हो जाती है और उस हैवीनेस के कारण उसे सिरदर्द महसूस होता है। ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम होते हैं। मैं हमेशा अपने वीडियोस में आपको किसी भी मेडिसिन के कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम बताता हूं ताकि आप उन लक्षणों के आधार पर डिफरेंशिएट कर सकें, क्योंकि homeopathy में एक ही बीमारी के लिए 100-150 दवाएं होती हैं, 100-200 दवाएं होती हैं, एक ही सिम्टम पे बहुत सारी दवाएं काम करती हैं, तो हम डिफरेंशिएट कैसे करेंगे कि हमें किस व्यक्ति को कौन सी दवा देना है। इसलिए मैं हमेशा आपको कैरेक्टरिस्टिक symptoms अपने वीडियो में बताता हूं कि जेल्सीमियम का सिरदर्द ऐसा होगा, नक्स वोमिका का सिरदर्द इस तरह से होगा, सल्फर का सिरदर्द वैसा होगा। ये मैं कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम आपको बताने की कोशिश करता हूं। तो जेल्सीमियम का क्या कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है? सबसे पहले तो ऑक्सीपिटल हेडेक होगा, खून का सर्कुलेशन बहुत ज्यादा उसे महसूस होगा, आंखें उसे खोलते नहीं बनेंगी और बिल्कुल अपने बिस्तर पे बिल्कुल आंख बंद करके इस तरह से सोना उसे बड़ा अच्छा लगेगा, इसमें ही उसे आराम मिलेगा। तकिया ऊंचा कर लेगा, इतने ऊंचे तकिए पे सोने की कोशिश करेगा ताकि जो सर्कुलेशन है वो नीचे रहे, सिर में खून ना भराए। ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम जेल्सीमियम का होता है। इसके अलावा जेल्सीमियम में एक और कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम होता है। आपने कई बार ऐसा देखा होगा, आपके परिवार में भी ऐसे लोग हो सकते हैं जो कि यदि कोई भी ऐसी खबर सुन लें जिसमें या तो एकदम से दुख हो बहुत ज्यादा या फिर बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट हो, इन दोनों ही प्रकार के केसेस में उन्हें एकदम से पेट गुड़गुड़ करने लगता है और उन्हें बहुत ज्यादा तेजी के साथ दस्त लगता है। ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है जेल्सीमियम का। हालांकि कुछ और दवाओं में भी ये लक्षण पाया जाता है, लेकिन बहुत ज्यादा तीव्रता के साथ डायरिया यदि किसी व्यक्ति को एक एक्साइटमेंट वाली न्यूज सुनने के बाद या फिर शोक वाली न्यूज सुनने के बाद, दुख भरी खबर सुनने के बाद यदि लगता है और वो जो दस्त है वो बहुत तेजी के साथ लगता है कि सबसे पहले उसे फ्रेश होने जाना पड़ता है, रोना धोना तो बाद में होता है, तब उस कंडीशन में जेल्सीमियम उसकी कैरेक्टरिस्टिक मेडिसिन होती है। ये जेल्सीमियम का चारित्रिक लक्षण है कि इस तरह के केस में जेल्सीमियम ही उस व्यक्ति को ठीक कर सकती है। इसके अलावा वीडियो की शुरुआत में मैं आपको बता ही चुका हूं कि मौसमी बुखार के केसेस में, सर्दी जुकाम के केसेस में जेल्सीमियम बहुत अच्छा काम करती है। तो जेल्सीमियम सर्दी खांसी के केसेस को पूरी तरह से ठीक करने की क्षमता भी अपने अंदर रखती है। यदि हम इस दवा की पोटेंसी की बात करते हैं तो जेल्सीमियम की 30 पोटेंसी से केस की शुरुआत की जाती है। यदि एक्यूट केस है, सर्दी जुकाम का, ब्लड सर्कुलेशन में कमी का, ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाने के कारण होने वाले सिरदर्द का, तब उस कंडीशन में हमें जेल्सीमियम की 30 पोटेंसी की दो दो बूंद दिन में 3 बार या 4 बार व्यक्ति के लक्षणों के आधार पर देना चाहिए। और यदि किसी व्यक्ति में ट्रेमर की शिकायत है, कंपन की शिकायत है, पक्षाघात है, paralysis की शिकायत है, तब paralysis के केसेस में यदि लक्षण पाए जाते हैं जेल्सीमियम के कैरेक्टरिस्टिक, तो फिर gelsemium 200 पोटेंसी से देना शुरू करना चाहिए और 200 पोटेंसी की चार बूंद हफ्ते में एक बार पेशेंट को देना चाहिए। अब चूंकि paralysis का या ट्रेमर का जो केस होता है वो लंबा चलता है, उसमें ट्रीटमेंट पेशेंट को छह महीने आठ महीने तक दवा देने की जरूरत होती है, तो प्रॉपर डॉक्टर से कंसल्टेशन करने के बाद जेलसीमियम का उपयोग किया जा सकता है। ये जो दवा है ये आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर या फिर ऑनलाइन फार्मेसी पर आपको मिलेगी। मैं ना किसी को दवा बेचता हूं और ना ही भेजता हूं। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।